आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ mouth melting chocolate ice cream की रेसिपी। बच्चे तो क्या बड़ों की भी फेवरेट होती है और बनाना बहुत ही आसान है। जब आप इसे एक बार घर पर बनाना सीख जाओगे तो मार्केट से कभी भी नहीं खरीदोगे। तो पूरी वीडियो ध्यान से देखिए, आपकी जो आइसक्रीम है हंड्रेड परसेंट परफेक्ट बनने वाली है। तो मैं वर्षा भावसार Rasoi Ghar में आप सभी का स्वागत है। तो चलिए फ्रेंड्स, इस रेसिपी को बनाना शुरू करते हैं। लेकिन इसके पहले हर बार की तरह एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, वीडियो पसंद आ रही है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करना बिल्कुल ना भूलिए। चलिए बनाते हैं mouth melting chocolate ice cream. चलिए इसके लिए इस तरह का कोई एक बड़ा बर्तन ले लेंगे और इसके अंदर डालेंगे एक कप दूध। अब ये जो दूध है पूरी तरह से ठंडा है, यानी फ्रिज का ठंडा दूध ही हमें यूज़ करना है। इसी के साथ मैं डाल रही हूँ वन फोर्थ कप पीसी हुई चीनी। वन फोर्थ कप डालेंगे Milk powder, किसी भी ब्रांड का Milk powder आप यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। और वन टेबल स्पून हम डाल देंगे कॉर्नफ्लावर। तो जैसा कि हम यहाँ पर chocolate ice cream बना रहे हैं तो इसके लिए हम इसमें डालेंगे three table spoon cocoa powder. तो Cocoa powder आप कोई सा भी ले सकते हो, कोई भी अच्छे से ब्रांड का यूज़ कीजिए, इससे जो आपकी आइसक्रीम है बिल्कुल परफेक्ट बनेगी। अब इन सभी चीज़ों को हमें बढ़िया से मिक्स करना है, कोई भी इसमें लम्स नहीं रहना चाहिए। तो इस तरह का कोई हैंड विस्कर ले लीजिए ताकि सभी चीज़ें आसानी से मिक्स हो जाए। तो अभी मैंने इसे गैस पे नहीं रखा है, जब सभी चीज़ें बढ़िया से मिक्स हो जाएगी इसके बाद हम इसे गैस पे रखेंगे। तो जब इसके सारे लम्स ख़त्म हो जाए इसके बाद हम इसे गैस पर रख देते हैं और कंटिन्यूसली चलाते हुए हम इसे कुछ देर के लिए पकाएंगे। तो लगभग हमें इसे चार से पाँच मिनट के लिए पकाना है, जब तक ये थोड़ा सा ठीक नहीं हो जाता। तो फ्रेंड्स, गैस का फ्लेम आप मीडियम करके ही इसे पकाइए, क्योंकि एकदम से पैन में चिपकने लगता है। हमने इसमें Cocoa powder डाला है, इसी के साथ Milk powder है और कॉर्नफ्लावर है। तो बस कंटिन्यूसली आप इसे चलाते रहिए और जब तक जो इसकी कंसिस्टेंसी है इस तरह से नहीं हो जाती तब तक आपको इसे पकाना है। तो यहाँ पर देखिए बिल्कुल परफेक्ट है, ये गाढ़ा हो चुका है। तो गैस का फ्लेम मैंने ऑफ़ कर दिया है और ऑफ़ करने के बाद हम इसे नीचे उतार लेते हैं। तो अब इसके टेस्ट को और इसके कलर को बढ़ाने के लिए मैं इसमें डाल रही हूँ dark chocolate. आप कोई सी भी चॉकलेट का यूज़ कर सकते हो, अगर आपके पास चॉकलेट कंपाउंड हो तो वो भी आप ले सकते हो। तो यहाँ पर देखिए एक बड़े साइज़ का चॉकलेट मैं डाल रही हूँ और जो इसका वेट है ना थर्टी फाइव ग्राम के आसपास है। तो थोड़े टुकड़े करके डालेंगे ताकि इसमें फटाफट से मेल्ट हो जाए। तो ये काफ़ी गर्म है ना, इसमें जो चॉकलेट है फटाफट से मेल्ट हो जाएगी, लेकिन गैस का फ्लेम ऑफ करने के बाद ही आपको इसे डालना है। तो यहाँ पर देखिए डालने के बाद मैंने इसे बढ़िया से मिक्स कर लिया है और चॉकलेट जो है बढ़िया से मेल्ट हो चुकी है। चलिए इस तरह से कोई भी एक चौड़ा बाउल ले लेते हैं और इसके अंदर हम डाल देंगे Whipping cream. तो Whipping cream मैं ले रही हूँ एक कप और एक चौथाई कप, यानी सवा कप मैं यहाँ पर Whipping cream का यूज़ कर रही हूँ। और ये जो क्रीम है हमें पूरी तरह से ठंडी चाहिए, इस बात का ध्यान रखना है। तो अब हम बीटर के हेल्प से इस क्रीम को बीट कर लेंगे। तो अगर आपकी क्रीम बढ़िया से चिल्ड होगी ना तो आपको बीट करने में बिल्कुल भी समय नहीं लगेगा। लेकिन हमें फ्रीज़र की जमी हुई क्रीम का भी यूज़ नहीं करना है, यानी जिसमें आइस क्रिस्टल आ जाते हैं ना उसे भी आप यूज़ नहीं करें।
तो अब आप यहाँ पर देख सकते हो फ्रेंड्स, इसे बीट करते हुए मुझे दो से तीन मिनट का समय हुआ है और दो तीन मिनट में ही आपकी क्रीम बढ़िया से बीट हो जाएगी। तो इस तरह से मीडियम सॉफ्ट क्रीम हमें चाहिए। तो जब हम केक सजाते हैं ना तो केक सजाने के लिए तो हमें बहुत ज़्यादा थिक क्रीम की ज़रूरत होती है, लेकिन उतना ज़्यादा भी आप इसे बीट नहीं करें। चलिए अब हम इसमें डाल देते हैं one fourth cup condensed milk. बहुत ही बढ़िया से टेस्ट आता है इससे आइसक्रीम में। और जो अभी हमने मिक्स बनाकर तैयार किया था ना चॉकलेट वाला, ये भी इसमें पूरा डाल देंगे। लेकिन ये जो मिक्स हमने तैयार किया है ना, ये पूरी तरह से ठंडा होना चाहिए, इस बात का आप ध्यान रखिए। गरम का यूज़ बिल्कुल भी आपको यहाँ पर नहीं करना है। और इसे ठंडा करने के लिए आप इसे फ्रीज़ में बिल्कुल भी नहीं रखें, आप इसे पंखे की हवा में ठंडा कर सकते हो। अब इसके टेस्ट को और भी ज़्यादा बढ़ाने के लिए हम इसमें डाल देते हैं Chocolate essence. तो लगभग वन फोर्थ टी स्पून में यहाँ पर Chocolate essence डाल रही हूँ। तो अगर आपके पास हो तो आप ज़रूर से डालिए, नहीं तो हमने जो चॉकलेट डाली है उससे भी इसका टेस्ट बढ़िया आ जाएगा। तो अगर आप इसे डालना चाहते हो और आपके पास ये नहीं है तो आप इसे ऑनलाइन भी परचेज़ कर सकते हो। चलिए एक बार इन सभी चीज़ों को हमें फिर से बीट करना है। तो अभी हमें इसे बहुत ज़्यादा नहीं फेंटेंगे, बस सभी चीज़ें आपस में बढ़िया से मिक्स हो जाए तब तक ही हमें इसे चलाना है। तो आप देख सकते हो ना फ्रेंड्स, क्या बढ़िया सा कलर आया है और साथ ही क्या बढ़िया सा हमारा यहाँ पर आइसक्रीम मिक्स लग रहा है। लेकिन मुझे ये भी लग रहा है कि ये जो बाउल है ना थोड़ा छोटा है, क्योंकि सभी चीज़ें यहाँ पर बढ़िया से मिक्स नहीं हो पा रही हैं। तो चलिए बीटर को बंद कर देते हैं और एक स्पेचुला ले लेते हैं। इसकी हेल्प से इन सभी चीज़ों को हम बढ़िया से मिक्स कर देंगे। तो फ्रेंड्स, Chocolate आइसक्रीम घर पर बनाना बहुत ही आसान है। तो इसके पहले की वीडियो में भी मैं आपके साथ पान आइसक्रीम, रोज़ आइसक्रीम, मटका कुल्फ़ी, वनीला आइसक्रीम, तरह तरह के आइसक्रीम की रेसिपी शेयर कर चुकी हूँ। अगर देखना चाहते हो तो मेरे चैनल पर विजिट कीजिए, वहाँ पर आपको इनकी रेसिपी मिल जाएगी और ट्राई ज़रूर से कीजिए। चलिए सभी चीज़ें जब बढ़िया से मिक्स हो जाए इसके बाद हम इसमें डाल देंगे Choco chips. तो जब घर पर ही हम इतनी बढ़िया और टेस्टी आइसक्रीम बना सकते हैं तो मार्केट से क्यों लाना। तो यहाँ पर देखिए बढ़िया सा चॉकलेट मिक्स हमारा पूरी तरह से बनकर तैयार है सेट करने के लिए। चलिए अब बारी है इसे सेट करने की। तो सेट करने के लिए इस तरह का कोई भी एक कंटेनर ले लीजिए। टिफ़िन ले सकते हैं बच्चों के जो एयर टाइट होते हैं, या टीन का मोल्ड भी आप ले सकते हो। तो बस इस सारे मिक्स को डाल देंगे इस कंटेनर के अंदर और चारों तरफ इसे बढ़िया से थोड़ा सा फैला देते हैं। तो जब घर पर हम कोई चीज़ बनाते हैं ना तो पूरी तरह से प्योर रहती है और हमें पता होता है कि हमने इसमें क्या-क्या यूज़ किया है। मार्केट में तो तरह तरह के केमिकल इनमें यूज़ होते हैं, तो इससे बेटर है आप घर पर ही इसे बनाएं तो बच्चे भी खुश हो जाएंगे। चलिए इसके ऊपर मैं थोड़ा सा चॉकलेट को क्रश कर कर और डाल देती हूँ, यानी चॉकलेट को ग्रेट कर कर मैं इसमें डाल रही हूँ। बिल्कुल ऑप्शनल है, दिखने में बढ़िया लगे बस इसीलिए मैं इसका यूज़ कर रही हूँ। और इसी के साथ थोड़ी सी Choco chips भी ऊपर से डाल देते हैं ताकि दिखने में ये और भी बढ़िया लगे, क्योंकि जो चीज़ दिखने में बढ़िया लगती है ना खाने में उतना ही मज़ा आता है। चलिए बिल्कुल तैयार है फ्रीज़र में सेट करने के लिए। तो फ्रेंड्स इस कंटेनर को देखकर आप ऐसा बिल्कुल भी मत समझना कि मैं अमूल ब्रांड का कोई कोलाब्रेशन कर रही हूँ, बस मेरे पास खाली था इसीलिए मैंने इसका यूज़ किया है। तो चलिए अब इसे फ्रीज़र में रख देते हैं ओवरनाइट के लिए। आप चाहें तो सात से आठ घंटे भी इसे रख सकते हो।
तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, रात भर के लिए मैंने इसे फ्रीज़र में ही रहने दिया था। आप देख सकते हो क्या बढ़िया से हमारी आइसक्रीम सेट हुई है और कितनी सुंदर दिख रही है, लग रही है ना बिल्कुल मार्केट की तरह। चलिए फटाफट से अब हम इसे सर्व कर लेते हैं। तो है ना फ्रेंड्स, बहुत ही आसान सी रेसिपी। आप इस रेसिपी को कब ट्राई कर रहे हो कमेंट बॉक्स में ज़रूर से बताइए। तो आज की रेसिपी आपको कैसी लगी ये भी कमेंट बॉक्स में बताइए और अगर रेसिपी पसंद आ रही तो प्लीज़ वीडियो को लाइक एंड शेयर करना बिल्कुल ना भूलें। साथ ही मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और यही रेसिपी अगर आप फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पेज Rasoi Ghar को ज़रूर से फॉलो कीजिए।